हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? हैप्पी न्यू ईयर सब लोग को। आज की जो हमारी रेसिपी है, एक हेल्दी वर्जन है कचौरी की। ठंड के मौसम में मटर, गाजर, मेथी काफ़ी मात्रा में आने लगती है मार्केट में। तो यही चीज़ों से हम कचौरी बनाएँगे और ऊपर की जो परत है, जो कवर है, उसका एक हेल्दी वर्जन है। उसमें हम अलग अलग तीन आटे यूज़ करेंगे, जिसमें मैंने ज्वार का आटा, बाजरे का आटा और चने का आटा लिया है, यानी ये MULTIGRAIN एक कवर हो जाता है कचौरी के लिए। और स्टफिंग जो है, हम मटर, गाजर और पनीर का इस्तेमाल करेंगे। और एक ये gluten free kachori बन जाती है, जिन लोगों को गेहूँ का आटे का तकलीफ़ होती है, ग्लूटिन का एलर्जी होता है, उनके लिए ये एक हेल्दी वर्जन है कचौरी का। और ये काफ़ी टेस्टी और क्रिस्पी क्रंची कचौरी बनती है। तो चलो अभी हम रेसिपी की ओर बढ़ते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैंने एक परात ली है। परात में हम पहले हमें एक आटा गूंद लेना है और आटे में हमें पहले एक ज्वार का आटा लेना है, एक कटोरी, एक समान सब हमें आटा लेना है। एक कटोरी ज्वार का आटा, एक कटोरी बाजरे का आटा और एक कटोरी हमें बेसन का आटा लेना है। बेसन जो है ये बाइंडिंग का काम करेगा, क्योंकि ज्वार का आटा और बाजरे का आटा जो है ये सख्त होता है, ये फट सकता है, इसलिए बेसन जो हम डालेंगे तो वो बाइंडिंग का काम करेगा। अभी सब मसाले डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार और सौंफ का पाउडर है, ये हम एक डेढ़ चम्मच डालेंगे, छोटा चम्मच। ये सौंफ से टेस्ट बहुत अच्छी आती है। भुना हुआ जीरे का पाउडर, ये भी आधा चम्मच, और अजवाइन लिया है आधा चम्मच। इसको अच्छी तरह से मसल के हम ये आटे में डाल देंगे। हल्दी डालेंगे आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। और इसको और टेस्टी बनाने के लिए हमें इसमें सफ़ेद तिल डालनी है, एक दो बड़े चम्मच हमें इसमें तिल डालनी है। और बेसन का आटा है तो इसमें हम थोड़ा सा हींग डालेंगे, एक आधा चम्मच। और ये सब आटे के साथ ये जो सूखे मसाले हैं अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे।
बेसन की वजह से जब आप आटा गूंदेंगे तो ये बिल्कुल भी हमारा आटा जो है ये फटता नहीं है। इसको और टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें डेढ़ चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। आपके टेस्ट के हिसाब से जैसा तीखा चाहिए आपको ऐसा आप डाल सकते हैं। और ये आटे में हमें आधी कटोरी मेथी बारीक चॉप करके हमें डाल देना है। ये जो आटा बनेगा इससे आप पूरी भी बना सकते हैं। इसमें दो रेसिपी आपकी हो जाएंगी। ये आटे से आप अलग पूरी भी बना सकते हैं और ये पूरी जो है आप अवन में भी बेक कर सकते हैं, फ्राई भी कर सकते हैं। अभी मेथी और आटे को भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और दोनों हाथों में आटे को लेके हमें अच्छी तरह से ऐसे मसल लेना है, यानी सब चीज़ें अच्छी तरह से एक साथ ये मिल जाएंगे। और आटा जो हमें गूंदना है इसका थोड़ा सा हमें सख्त गूंदना है, क्योंकि मेथी जो है ये पानी छोड़ सकती है और आटा जो है हमारा ढीला हो सकता है। अभी ये आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा हमें गूंद लेना है। ये नॉर्मल पानी लिया है मैंने, रूम टेम्परेचर का जो है पानी, इसमें गर्म पानी नहीं डालना है हमें। और तेल तो बिल्कुल भी डालना नहीं है। अगर आप इसमें तेल डालेंगे तो ये पूरा जो आटा आपका जो बनेगा कचौरी बनाने के लिए ये पूरा सब फट जाएगा। तो ये देखिए, ये पानी डाल के हमने ये आटा हमने गूंद लिया है। ये इतना सख्त हमें आटा ये गूंद लेना है, ये देखिए। और ये आटे को अभी हमें एक तीन चार मिनट तक हमें रेस्ट के लिए रख देना है। और आटा हमारा रेस्ट होता है तब तक हम कचौरी का स्टफिंग बना लेंगे। एक मिक्सिंग बोल लिया है मैंने और ये मटर लिया है मैंने। ये देखिए, ये आधी कटोरी ये मटर लिया है। ये कच्ची मटर को मैंने मिक्सी में, नहीं तो चॉपर में आप ऐसे बारीक चॉप कर लीजिए। ये आधी कटोरी बारीक कटी हुई चॉप किया हुआ मटर लिया है और ये चॉप किए हुए गाजर लिया है मैंने, ये भी आधी कटोरी। ये बहुत टेस्टी ये कचौरी हमारी बनेगी। स्टफिंग आप आपके हिसाब से कैसे भी आप डाल सकते हैं, आपके चॉइस के हिसाब से। और ये कचौरी को और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधी कटोरी पनीर लिया है और ये पनीर को मैंने ऐसे ही कद्दूकस कर लिया है। ये पनीर को भी हम ये हमारे मटर और गाजर के मिक्सचर में डाल देंगे।
और ये जो हमारा मिक्सचर है, अच्छी तरह से हमें अभी ये तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसमें हमें नमक बिल्कुल भी डालना नहीं है। नमक अगर डालेंगे तो ये मटर और गाजर का जो है पानी छूटेगा और स्टफिंग जो है हमारा ये गीला हो सकता है। इसलिए इसमें नमक नहीं डालना है और बाकी कौन कुछ भी मसाला हमें इसमें डालना नहीं है। जो हमारा कचौरी का कवर बनेगा उसमें हमने सब मसाले डाल दिए हैं। तो ये अभी ये स्टफिंग जो है हमारा ये रेडी हो चुका है अभी कचौरी बनाने के लिए। और ये आपको लगेगा ये स्टफिंग तो है, गीला है, कचौरी के बाहर आएगा, लेकिन ये बिल्कुल भी बाहर आता नहीं है। और ये देखिए आटा भी हमारा ये अभी रेस्ट हो चुका है। आटा भी एकदम हमारा सॉफ्ट हो चुका है, बिल्कुल भी फटा नहीं है। ये देखिए हमारे हाथ को भी चिपक नहीं रहा है। यानी जो हमने बेसन इसमें डाला था, इससे हमारे दोनों जो ज्वार और बाजरे का आटा है अच्छी तरह से उसने बाइंड कर लिया है। अभी इसके छोटे छोटे ऐसे ये हमें लोइया बना लेने हैं। जैसे आपको कचौरी चाहिए वो साइज़ के हिसाब से आप ये लोइया बना लीजिए। ये मैंने नींबू के साइज़ के ये ऐसे लोइया हम बना लेंगे, ऐसे बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए ये बॉल्स अभी सब हमारे रेडी हो गए हैं कचौरी बनाने के लिए। अभी एक प्लेट में मैंने फॉइल पेपर ले लिया है और ये जो आटे के बॉल्स हमने बनाए हैं, थोड़े हाथ से हम ऐसे थोड़े से ये फैला लेंगे और फॉइल के ऊपर रख के थोड़ा सा ये ऐसे दबा के हम फैला लेंगे। देखिए ये इतने मोटे हमें ये इसकी परत बना लेनी है। और जो अभी हमने स्टफिंग बनाया है, एक फिक्स एक चम्मच ले लेना है और स्टफिंग जो है इसके सेंटर में हमें अभी ये पूरी जो हमने बनाई है उसके अंदर हमें ये सेंटर में रख देनी है और सब किनार को धीरे धीरे से उठा के हमें स्टफिंग के ऊपर हमें पूरा इसको बंद कर लेना है। ये देखिए, और ये जो बाजू है ऊपर की, इसका मुंह हमें बंद कर लेना है और कचौरी का जो है हमें इसका शेप दे देना है। ये देखिए आटा हमारा इतना अच्छी तरह से ये गूंद चुका है, बिल्कुल भी फटा नहीं है। ज्वार और बाजरे का आटा डाला है तो भी। और किनार जो है अच्छी तरह से हमें पैक कर लेनी है और थोड़ा थोड़ा हल्के हाथ से हमें इसको फैला लेना है। स्टफिंग भी हमारा बिल्कुल भी निकल नहीं रहा है।
ये देखिए, ये हमारी ये कचौरी रेडी हो गई। अभी हम थोड़ा सा ये सफ़ेद तिल लेंगे, ये फॉइल के ऊपर डालेंगे और जो सीधी बाजू है वही बाजू हम नीचे डालेंगे और धीरे धीरे तिल के ऊपर इसे हमें घुमा लेना है। यानी कचौरी भी हमारी सुंदर लगेंगी और खाने के लिए भी ये तिल जो है जब फ्राई होंगी, अच्छी क्रंची इसको टेस्ट आएँगी कचौरी को। और फॉइल पेपर पे डालेंगे तो कैसा है, बिल्कुल भी प्लेट को चिपकता नहीं है। ये देखिए, ये हमारी कचौरी रेडी हो गई है। कितनी अच्छी ये लग रही है। ये देखिए, अभी ये सब कचौरी जो है सब हम बना लेंगे और फॉइल के ऊपर हम रख देंगे फ्राई करने से पहले। और दूसरा तरीका है, ये आप हाथ के ऊपर इसकी छोटी पूरी बना लेंगे, जैसे बाकी हम कचौरी बनाते हैं, मोदक बनाते हैं वैसे। जैसे आपको जमेगा वैसे आप कचौरी बना सकते हैं। और ये पूरी को ऐसे हाथ में रख के स्टफिंग इसके ऊपर डाल देना है और कचौरी को हमें आटे को ऐसे बंद कर लेना है। ये ऊपर का जो मुंह है अच्छी तरह से हमें पैक कर लेना है और इसको शेप दे देना है। साइड से अगर आप इसको टिक्की के तरह घुमाएंगे तो बिल्कुल भी ये स्टफिंग जो है बाहर आती नहीं है। और सेम तरीके से तिल को हम डाल देंगे फॉइल के ऊपर और कचौरी को हम थोड़ा सा हम बड़ा कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी दूसरे तरीके से भी ये हमारी कचौरी रेडी हो गई है। तो ये सब कचौरी हमारी रेडी हो चुकी है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। और चलो अभी हम कचौरी फ्राई करने को लेते हैं। तेल को मैंने गरम करने को रख दिया था। अभी ये थोड़ा सा आटा हम डाल के देखेंगे गरम तेल में, ये ऊपर आ जाएगा। तो ये तेल हमारा जो है गरम हो चुका है। ये देखिए आटा भी बिल्कुल भी फट नहीं रहा है हमारा तेल गरम तेल में। और एक एक करके अभी कचौरी को हम फ्राई कर लेंगे।
और एक एक करके हम अभी कचौरी को हमें गरम तेल में डाल देना है। धीरे धीरे अपने आप आटा पकते जाता है, फ्राई होते जाता है और कचौरी जो है हमारी तेल के ऊपर आ जाती है। थोड़ा थोड़ा तेल हमें कचौरी के ऊपर हमें डालते जाना है। ये देखिए कचौरी ऊपर आ चुकी है। और अच्छे क्रिस्पी ब्राउन होने तक हमें कचौरी को फ्राई कर लेना है। दोनों साइड से अलट पलट करके कचौरी को हमें फ्राई कर लेना है। जब तक कचौरी ऊपर आ जाती नहीं तब तक इसको पलटाना नहीं है। ये देखिए। ये देखिए, ये कचौरी हमारी अभी अच्छी ब्राउन हो रही है। तेल भी बबल्स कम हो गए हैं उसके, यानी एक साइड से पक गई है वो। अभी दूसरे साइड से हम पलटा लेंगे। तेल की जो बाजू है वो ऊपर ही रखनी है हमें डालते वक्त। अच्छी क्रिस्पी ब्राउन हो रही है हमारी ये कचौरी। आटे का नाप जो है वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने बेसन का आटा कम डाला तो कचौरी फट सकती है। ये देखिए, ये हमारी कचौरी फ्राई होके रेडी हो गई है। सब कचौरी को हम फ्राई कर लेंगे। तो कचौरी हमारी सब फ्राई हो चुकी है। तो चलो अभी हम सर्व करते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर ब्राउन क्रिस्पी ये हमारी कचौरी बनी है। आप इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ, गर्मा गर्म चाय के साथ एंजॉय कीजिए। ये एकदम इजी रेसिपी है, हेल्दी रेसिपी है। जो लोगों को ग्लूटेन की एलर्जी है, गेहूँ का आटा नहीं खा सकते, उनके लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन है कचौरी का, जो कि बाकी कचौरी मैदे से बनती है, लेकिन ये ज्वार के आटे से, बाजरे के आटे से और बेसन से भी हमने ये कचौरी बनाई है।
ये देखिए, मैं कट करके दिखाती हूँ, ये स्टफिंग देखिए अपना। ये देखिए, कितनी अच्छी ये हमारी कचौरी बनी है। स्टफिंग भी देखिए अंदर तक कितनी अच्छी तरह से ये फूली है हमारी ये कचौरी। ये देखिए, आटा भी पूरा अच्छी तरह से हमारा पक गया है। इतनी अच्छी ये हमारी कचौरी लग रही है और बहुत टेस्टी भी बनी है ये। ठंड के मौसम में तिल के साथ, मटर, पनीर, गाजर के साथ। तो फ्रेंड्स, ये आज की मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी, आप भी ये कचौरी बना के देखिएगा और आपको ये ज़रूर अच्छी लगेंगी ये कचौरी जब आप ये बनाएंगे। बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं है। ये देखिए, एकदम क्रिस्पी क्रंची ये कचौरी बनी है। फ्रेंड्स, आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, और आप भी ये रेसिपी बना के देखिएगा। Thank you friends for watching my video.